Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Dr. Ranjana Gupta आज B.Sc.ll Year की सीरीज़ में स्टार्ट करूंगी general characters of Mollusca. Let's begin today's topic, general characters of Mollusca. They are triploblastic, three S three means यहाँ पर जो हम देखें एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म, तीनों ही जो है वो डेवलप हो चुकी हैं। तो यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि जो ऑर्गेनिज्म है वो कैसे है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। प्रॉन के अंदर भी, प्रॉन भी जो है हमने इससे पहले आर्थ्रोपोडा पढ़ा था, आर्थ्रोपोडा में भी जो है वो, वो भी जो है ट्रिप्लोब्लास्टिक था, थ्री स्त्री था, मीन्स एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म वहाँ भी डेवलप हो चुके थे। Tissue system, grade of organisation, यहाँ टिश्यू भी डेवलप हो चुका है और जो हम उसका और सिस्टम्स भी डेवलप है वो जो कि हमने आप ऑलरेडी आर्थ्रोपोडा में ही डेवलप हो गए थे, तो यहाँ भी जो है वो डेवलप्ड है। रिड्यूस्ड सीलोम, सीलोम जो है वो यहाँ पर रिड्यूस्ड होती है। सीलोम मीन्स देह गुहा, तो जो बॉडी कैविटी जिसे हम कहते हैं, तो बॉडी कैविटी है वो यहाँ रिड्यूस्ड फॉर्म में होती है, बहुत ज़्यादा डेवलप्ड नहीं होती है। Body unsegmented except in Monoplacophora, body जो है वो अनसेगमेंटेड होती है, जबकि आर्थ्रोपोडा में आपको सेगमेंटेड बॉडी दिखाई दी थी, जबकि यहाँ बॉडी कैसी है, अनसेगमेंटेड। लेकिन केवल Monoplacophora जो है उसके अंदर, इसका एग्जाम्पल आप काइटन देखेंगे, जो सिंगल प्लेट होती है वहाँ पर हमें सेगमेंटेशन दिखाई देता है। तो कुछ ही ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके अंदर जो है हमें सेगमेंटेशन दिखाई देता है, बाकी जो मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म है इस फाइलम के वो अनसेगमेंटेड है। सिमिट्री की बात करें, बायलेटरली सिमेट्रिकल, पहले भी जैसे मैं फर्स्ट ईयर में भी बता चुकी हूँ कि बायलेटरली या हम प्रॉन की जो सिमिट्री थी वो भी बायलेटरल सिमिट्री थी कि लॉन्गिट्यूडनली यदि किसी ऑर्गन को दो एक पार्ट में डिवाइड किया जाए और वो दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाए, then we से बायलेटरल सिमिट्री। तो यहाँ पर जो सिमिट्री है बायलेटरली सिमेट्रिकल या द्विपार्श्व समिति इसे हम हिंदी में बोलते हैं। शेल इफ प्रेजेंट, शेल उसके ऊपर आपने देखा होगा पाइला है, यूनियो जिसे हम हिंदी में घोंघा बोलते हैं, सीप बोलते हैं, यहाँ पर एक शेल होती है। तो यदि ज़रूरी नहीं है लेकिन सभी ऑर्गन के ऊपर जो है शेल प्रेजेंट हो, लेकिन यदि प्रेजेंट है, इफ प्रेजेंट, univalve और bivalve दो तरह की शेल हमें देखने को मिलती है। यूनिवाल्व या तो पूरी सेल जो है वो कम्प्लीटली एक ही शेल है ऑर्गन के ऊपर, और दूसरी दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। इसका एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको दे दूँ, यहाँ पर क्योंकि डिटेल स्टडी आप करेंगे पाइला की, तो पाइला है वो यूनिवॉल्व है, आपने देखा उसकी पूरी एक ही शेल होती है, जबकि जो bivalve है उसका एग्जाम्पल है यूनियो, यूनियो उसको हम जब हमें ऑर्गेनिज्म को देखना है, विजिबिलिटी उसकी देखनी है, तो उसको हम ऐसे खोलना पड़ता है, तो एक पार्ट इधर एक पार्ट इधर, दो पार्ट में शेल डिवाइड हो जाती है, तो they are bivalve.
Mostly exoskeleton in the form of shell, sometimes endoskeleton. Endoskeleton जो है बहुत रेयरली या पार्ट्स की फॉर्म में प्रेजेंट होता है, अदरवाइज यहाँ पर exoskeleton ही प्रेजेंट होता है शेल की फॉर्म में। शेल वो calciumcarbonate की होती है ज-, अ, सामान्यतः, लेकिन कभी-कभी हमें सिलिकॉन की भी दिखाई देती है। Digestive system complete with digestive glands and radula. ये एक स्पेसिफिक कैरेक्टर है जो कि Mollusca के अंदर हमें देखने को मिलता है, प्रेजेंस ऑफ radula. अभी इसके बारे में मैं बताती हूँ। अब completedigestivesystem इसलिए हमने कहा है क्योंकि यहाँ पर जो, अ, एनस और माउथ, मीन्स दो जो ओपनिंग होती है, टर्मिनल ओपनिंग्स जिन्हें हम जनरली कहते हैं, माउथ और एनस, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम को तभी कंप्लीट माना जाता है जब उसके अंदर माउथ और एनस दोनों प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ जो ऑर्गेनिज्म है उनके अंदर माउथ और एनस दोनों ही प्रेजेंट है, इसलिए they are, uh, there is, uh, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो completedigestivesystem है। और डाइजेस्टिव ग्लैंड्स भी hepatopancreas जो है वो प्रेजेंट होती है। Radula, radula is raspingorgan, जो इसकी माउथ कैविटी हम कहें उसमें प्रेजेंट होता है बकल कैविटी के अंदर। तो ये जो radula है ये एक रिबन लाइक स्ट्रक्चर होता है जिस पर टीथ्स जो है ट्रांसवर्सली अरेंज रहते हैं। अब वो जो टीथ हैं वो फूड को मेस्टिकेट करने को में हेल्प करते हैं। तो जब फूड एंटर करता है माउथ कैविटी के अंदर या बकल कैविटी के अंदर तो उसको मेस्टिकेट करने का काम जो है वो ये radula करता है। तो इसे हम रास्पिंग ऑर्गन, ऑर्गन भी कहते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो close type with some sinuses. Close type मतलब, अ, दो तरह के आपने, अ, सर्कुलेटरी सिस्टम परिसंचरण तंत्र पढ़े होंगे, क्लोज्ड और ओपन। ओपन टाइप जहाँ जो है हम कहें वेन्स या आर्टरीज और वेन्स जो है नहीं होती, हार्ट का डेवलपमेंट भी प्रॉपर नहीं होता। साइनसिस जो हैं मतलब ब्लड लैकुना जिन्हें हम कहते हैं, जो स्पेसिस, ब्लड स्पेसिस, वो हार्ट की तरह काम करते हैं, तो वो ओपन टाइप का जो होता है। लेकिन जहाँ ब्लड स्पे-, अ, जो हार्ट का डेवलपमेंट, यहाँ पर हार्ट का डेवलपमेंट हो गया है और टू चैम्बर्ड हार्ट होता है, तो इसलिए, और दूसरा यहाँ पर जो ब्लड वेसल्स वो भी दिखाई देती हैं, तो इसलिए जो स-, सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, वो क्लोज टाइप का है। लेकिन कुछ साइनसिस भी यहाँ हमें विजिबल होते हैं। <clears throat> रेस्पिरेटरी पिगमेंट हीमोसाइनिन, ब्लड के अंदर जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है वो हीमोसाइनिन होता है, जिसकी वजह से जो ब्लड का कलर है ब्लू दिखाई देता है। Respiration बाय gills, lungs और बोथ, वो अलग-अलग, क्योंकि यहाँ पर जो कुछ ऑर्गेनिज्म है जो मो-, क्योंकि मोस्टली ये ऑर्गेनिज्म जो है, अ, एक्वेटिक हैं, लेकिन जैसे pila है, हमें आपको, अ, आपको फील्ड में भी मिल जाएगा, मॉइस्ट प्लेस में मिल जाएगा ये। तो जब ये टेरेस्ट या मॉइस्ट एरिया में होता है, मीन्स जहाँ वाटर बहुत ज़्यादा इसकी सराउंडिंग्स में नहीं है, उस कंडीशन में ये जो रेस्पिरेशन करता है बाई the lungs करता है। लेकिन ये हर ऑर्गेनिज्म के अंदर नहीं होते, तो कुछ के अंदर केवल गिल्स होते हैं, कुछ के अंदर केवल lungs होते हैं और कुछ के अंदर दोनों होते हैं। तो जो मैंने आपको पाइला का एग्जाम्पल दिया है, पाइला के अंदर जो है lungs भी डेवलप है और lungs जो है वो टेम्परेरीली डेवलप होते हैं। मीन्स जो उसका न्यूकल लोब है वो जो है एक चैम्बर फॉर्म कर लेता है, एक nuchal lobe loop like structure form करके जो है साइफन बना लेता है, उस साइफन से जो वो लंग की तरह काम करता है। दूसरा गिल्स भी यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, गिल्स को हम टीनिडिया भी बोलते हैं, तो वो भी यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। तो लेकिन मैंने कहा ना कि ज़रूरी नहीं है सभी ऑर्गन के अंदर सारे ही जो है गिल्स या lungs दोनों चीज़ प्रेजेंट हो। एक चीज़ और मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगी, मैंने आपको यहाँ बताया बायलेटरली सिमेट्रिकल, बायलेटरली सिमेट्रिकल जो है, लेकिन पाइला इसका जो एडल्ट पाइला वो एक्सेप्शन है। एडल्ट जो है वो एसिमेट्रिक हो जाता है। कारण क्या है, इसके अंदर हमें torsion, torsion मीन्स ऐंठन, तो उसमें क्या होता है, सपोज क्योंकि जो बायलेटरली सिमेट्रिकल ऑर्गेनिज्म होगा वो इस तरह से होगा। अब इसमें torsion होता है तो जो बॉडी, जो विसरल ऑर्गन्स हैं वो 180 डिग्री पर मूव कर जाते हैं। तो पहले सेवन नाइन्टी डिग्री दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, पहले 90 फिर 90। तो जब 90 पे मूव करते हैं तो वो इस तरह आ जाते हैं और जब फिर 90 पे करते हैं तो 180 डिग्री का जो एंगल बन जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि जब आ, कि किस तरह से जो है वो ऑर्गन्स हैं वो इस तरह से मूव कर गए। अब इस तरह से मूव करने की वजह से उनकी पोजीशन चेंज हो जाती है। इसकी डिटेल स्टडी जब हम पाइला के डिटेल स्टडी करेंगे तब मैं आपको बताऊंगी। तो उसके बाद एक्सक्रीशन बाय मेटानेफ्रीडिया, एक्सक्रीशन के लिए जो उत्सर्जन के लिए यहाँ पर मेटानेफ्रीडिया प्रेजेंट होते हैं। Nervous system with paired ganglia, nerves and connectives. यहाँ पर जो नर्वस सिस्टम है with paired ganglia, ganglions present होते हैं, नर्व्स प्रेजेंट होती हैं और कनेक्टिव्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि आपने प्रॉन के अंदर। नेक्स्ट करेक्टर की बात करें तो सेंस ऑर्गन्स, सेंस ऑर्गन्स जो है इसके अंदर आईज होती हैं, स्टेटोसिस्ट, स्टेटोसिस्ट के बारे में मैंने आपको प्रॉन में बताया था। द मेंटेन इक्विलिब्रियम जो है साम्यावस्था को बनाए रखने का काम करता है बॉडी के जो एनिमल की। उसके बाद रिसेप्टर फॉर टच, मतलब जो जिन्हें हम टैक्टो रिसेप्टर्स भी कहते हैं या सेंसिटिव टू टच, वो भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद स्मेल एंड टेस्ट, इन सब के लिए डिफरेंट ऑर्गन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं। डायोसियस और मोनेसियस मीन्स द्विलिंगी और उभयलिंगी, मतलब एकलिंगी, दोनों ही प्रकार के होते हैं। मतलब हर्मेफ्रोडाइट भी होते हैं, मीन्स कुछ और जो है स्पीसीज हैं उनके अंदर जो एक ही इंडिविजुअल के अंदर both type of sex organs male और फीमेल प्रेजेंट होते हैं, जबकि कुछ ऐसे हैं जिनमें जो मेल और फीमेल सेपरेट होते हैं।
वन और two gonads with two gonoducts, यहाँ पर गोनेड्स जो है प्रेजेंट होते हैं, वन और टू, एक किसी किसी के अंदर सिंगल गोनेड होता है, किसी में डबल, दो, टू गोनेड्स, गोनेड्स होते हैं जिन्हें हम, अ, जननांग बोलते हैं, और that is ovary and testis. तो और उसके साथ ही जो जनन वाहिनी जिन्हें हम बोलते हैं वो भी प्रेजेंट होती हैं। फर्टिलाइजेशन की बात करें तो फर्टिलाइजेशन दोनों ही तरह का हमें देखने को मिलता है, एक्सटर्नल और इंटरनल, मतलब बाह्य निषेचन और अंतः निषेचन। डेवलपमेंट की बात करें तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, मीन्स कुछ ऑर्गेनिज्म है जिनके अंदर डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मीन्स कोई भी लार्वल स्टेज जो है उनकी लाइफ हिस्ट्री में प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन कुछ के अंदर जो है वो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, मीन्स लार्वल स्टेज जो है वो प्रेजेंट होती है। टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक दोनों ही तरह के होते हैं, मोस्टली जो है एक्वेटिक होते हैं, लेकिन कुछ टाइम वो मॉइस्ट कंडीशन हमें देखने को मिलते हैं। और यदि एक्वेटिक होते हैं तो उसमें हमें दोनों तरह के ऑर्गेनिज्म देखने को मिलते हैं, मैराइन भी होते हैं और फ्रेश वाटर भी होते हैं, मीन्स स्वच्छ जल में भी पाए जाते हैं और लवणीय जल में भी पाए जाने वाले होते हैं। तो इस तरह से ये कुछ जनरल करेक्टर्स थे Mollusca के, और आई थिंक आपको समझ में आएंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं कंटिन्यू करूंगी क्लासिफिकेशन ऑफ Mollusca। फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप, अ, कमेंट सेक्शन में अपना जो डाउट ड्रॉप कर दीजिए, मैं आपको रिप्लाई करूंगी। Thank you so much.